Hello friends, good morning all of you. मैं Sunil Sharma, your English teacher. दोस्तों, your heartily welcome in Vivekanand online classes. दोस्तों, आपका जो फर्स्ट फ्लाइट का जो सेकंड चैप्टर है, now I am starting it again where we we had left, जहाँ से अपन ने इसको छोड़ चुके थे वहीं से अपन स्टार्ट कर रहे हैं। नेल्सन मंडेला जो दक्षिण अफ्रीका के प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति पद की शपथ ले रहे हैं 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे को, वो अपना अनुभव शेयर कर रहे हैं कि वो किस तरीके से प्रताड़नाओं से आज इस पद तक पहुँचे, तीस साल कैसे उन्होंने संघर्ष में जेल में गुजारे और किस तरीके से वो दक्षिण अफ्रीका को कहाँ ले जाना चाहते हैं, दक्षिण अफ्रीका के लिए क्या प्रिंसिपल सिद्धांत निर्मित करते हैं। In life every man has a twin obligations, obligation to his family, to his a parent, to his wife and children. वो कह रहे हैं कि एक व्यक्ति के लिए जीवन में एक जो व्यक्ति होता है वो दोहरे दायित्व से गुजरता है। पहला तो उसका परिवार, बीवी और बच्चों के लिए, और दूसरा एंड ये is obligation to his people, his community, अपने समुदाय के लोगों के लिए, इस कंट्री, अपने देश के लोगों के लिए, इन सब के लिए भी उसके कर्तव्य होते हैं, उनके दायित्व होते हैं। हर व्यक्ति के लिए दो प्रकार के दायित्वों का निर्धारण मंडेला साहब कर रहे हैं यहाँ पे, एक परिवार, माता पिता, बीवी बच्चों के लिए, और दूसरा उसका समुदाय और देश के लिए। क्योंकि देश और समुदाय सेफ है तो अपन सेफ है दोस्तों। देश और समुदाय की फ्रीडम है तो अपनी फ्रीडम है उसमें। In a civil and human, एक सभ्य मानवीय समाज में society, human society is man is able to fulfil those the obligations according to his a own inclinations. कहने का तात्पर्य कि एक सभ्य मानवीय समाज में प्रत्येक व्यक्ति अपने स्वयं की प्रवृत्ति, प्रवृत्तियों और क्षमताओं के अनुसार <clears throat> एंड एबिलिटीज, क्षमताओं के अनुसार इन दोनों प्रकार के दायित्वों को पूरा करने में सक्षम होता है। इन दोनों प्रकार के दायित्वों को निर्वाह करता है, दोनों प्रकार के दायित्वों को निभाता है। It was almost impossible for a man of my birth and colour to fulfil both of those the obligations. लेकिन दक्षिण अफ्रीका जैसे देश में मंडेला साहब कह रहे हैं कि मेरे जन्म और रंग वाले व्यक्ति के लिए, रंग वाले व्यक्ति के लिए उन दोनों दायित्वों को पूरा करना लगभग असंभव था। क्यों असंभव था? इसके पीछे रीजन है। In South Africa a man coloured who attempt to live as a human being was a funny punished, isolated. कि दक्षिण अफ्रीका में काला होना, व्यक्ति जो कि एक मानव की तरह से रहने का प्रयास करता था, काला या अश्वेत व्यक्ति जो एक मानव की तरह रहने का प्रयास करता था उसे सज़ा दी जाती थी।
और सज़ा के साथ उसे अलग थलग आइसोलेटेड यानी अलग थलग पटक दिया जाता था। In South Africa a man who ripped a man who try to fulfil his duty to his people was a inevitably ripped from his family and his home was a forced to live a life apart <coughs> apart. कहने का तात्पर्य है कि दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका में जो व्यक्ति अपने लोगों के लिए कर्तव्यों की पूर्ति करने का प्रयास करता था, अपने बीवी बच्चों, अपने फैमिली के लिए, उसे अपरिहार्य रूप से उसके परिवार तथा घर से अलग कर दिया जाता था। अपार्ट यानी अलग करना। Atulite existence of a secrecy and a rebellion. I did not in the beginning choose to place my people above my family. उसे अपरिहार्य रूप से अपने परिवार से अलग होना पड़ता था, परिवार तथा घर से अलग कर दिया जाता था और गोपनीय तथा विद्रोह की अंधकार में स्थिति में अलग अलग थलग रहने के लिए बाध्य किया जाता था। But in attempting to serve my people I found that I was a prevented from a fulfilling my obligation as a son, a brother, a father and a husband. Mandela साहब अपना अनुभव अपने साथ शेयर कर रहे हैं दोस्तों कि शुरुआत में तो मैंने अपने लोगों, अपने परिवार, अपने लोगों को अपने परिवार से ऊपर नहीं माना था। हर किसी के जीवन में प्रारंभिक लगाव अपनी फैमिली के लिए होता है दोस्तों, लेकिन धीरे धीरे उसे लगता है कि समुदाय और अपना देश भी अपने लिए है। लेकिन अपने लोगों की सेवा करने के प्रयास मैंने पाया कि मुझे एक पुत्र के रूप में, एक भाई के रूप में, एक पिता के रूप में तथा एक पति के रूप में अपने दायित्वों को निर्वह करने से रोक रहा था। बाद में आगे चलकर उन्हों उनको लगा कि मेरा अपने राष्ट्र के लिए, मेरे देश के लिए भी अपने कर्तव्य हैं जो मेरे एक पुत्र के रूप में, पिता के रूप से बड़े हैं। I was not born with a hunger to be free. वो कह रहे हैं कि मैं आज़ाद होने की तीव्र इच्छा लेकर नहीं जन्मा था। I was born free, लेकिन मैं स्वतंत्र पैदा हुआ था। फ्री इन एवरी वे, हर तरीके से स्वतंत्र, प्रत्येक प्रकार से मैं स्वतंत्र हुआ था। That I could knew free to run in the fields near my mother hut. बचपन में, बचपन की स्वतंत्रता का महत्व बता रहे थे कि वो अपने माँ की झोंपड़ी के पास नज़दीकी खेतों में दौड़ने के लिए स्वतंत्र था। प्रारंभिक स्वतंत्रता, मंडेला साहब दो प्रकार की स्वतंत्रता का जिक्र कर रहे हैं यहाँ पे, जिसका उन्होंने कुछ समय के लिए लुत्फ़ लेना चाहा, लेकिन आगे चल के उनको उनको प्रारंभ में तो लगा कि यही जीवन की सच्ची स्वतंत्रता है, लेकिन आगे चल के उनको लगा कि ये तो जीवन मेरी एक भ्रम भ्रमवश श्रेष्ठ स्वतंत्रता मैं जो इसको मान बैठा था वो था। सही स्वतंत्रता तो समुदाय की स्वतंत्रता है, अपनी जाति प्रजाति के लोगों की स्वतंत्रता है। माँ के खेतों के पास खे माँ के जो खेत थे उनमें दौड़ना को अपनी स्वतंत्रता मानते थे। फ्री टू रोएस्ट, सॉरी इससे पहले एक लाइन अपनी my village Free to swim in the clear stream जो झरना बहता था रन थ्रो my village मेरे गाँव के अंदर से जो नदी बह के जाती थी, नाला बह के आता था। Free to roast measles under the stars and ride the broad backs of slowing moving bulls. रात्रिकालीन चमचमाते तारों के नीचे मक, मक्का के जो भुट्टों को मुन्ना को स्वतंत्रता मानता था या धीमी गति से चलने वाले बैलों के पिछवाड़े जो चौड़े पुट्टे होते हैं उन पे सवारी करने को अपनी स्वतंत्रता मानते थे। As long as I ho obeyed my father abided by the custom of my tribe I was tribe यानी कबीला, प्रजाति। I was not a troubled by the laws of man of man or God. इसका तात्पर्य है, जब तक मैं अपने पिताजी की आज्ञा का पालन करता रहा, मेरी जनजाति के रीति रिवाजों से मैं बंधा रहा, मुझको मनुष्यों के या भगवान के बनाए कानूनों से उस समय तक कोई परेशानी नहीं हुई थी। I was not one with a hunger to be free I was अच्छा ये हो चुका sorry it was only when I began to learn that my boyhood freedom was an illusions illusions यानी भ्रम। ये हार्ड मीनिंगों में अपन ने डाला दोस्तों। ये तभी मुझे परेशानी हुई जब मुझे पता चला कि मेरी बचपन की स्वतंत्रता केवल मेरे लिए एक भ्रामक थी, मेरे लिए एक भ्रम पैदा करने वाली थी। जब मैंने एक युवक के रूप में when I discovered as a young man that my freedom had already एक नवयुवक के रूप में already been taken from me जब मैंने एक युवक के रूप में जाना कि मेरी स्वतंत्रता से, मेरी स्वतंत्रता तो पहले से मुझसे छीनी जा चुकी है, मेरे जन्म से पहले ही श्वेत लोगों ने मुझसे छीन ली है। ऑलरेडी भी टेकन फ्रॉम मी मुझसे ले ली गई है पहले से ही। That I began be to hunger for it तब मैं इसके लिए एक, मेरे अंदर एक भूख सी जागृत हुई स्वतंत्रता के लिए। तभी से मुझमें इसको प्राप्त करने के लिए एक भूख जागृत हुई, अर्थात आज़ादी पाने के लिए मंडेला साहब बेचैन हो पड़े। At first as a student I wanted freedom only for a myself सबसे पहले एक विद्यार्थी के रूप में मैं केवल अपने स्वयं के लिए स्वतंत्रता चाहता था। The transitory freedom of being able to stay out at night, read what I please and go where I choose. Later as a young man in a Johannesburg एक विद्यार्थी के रूप में मैं केवल अपने स्वयं के लिए ही स्वतंत्रता चाहता था कि मैं रात को देर रात घर से बाहर रहूँ। ये सब क्षणिक स्वतंत्रता थी। जो मैं चाहता था कि मैं पढ़ने की क्षणिक स्वतंत्रता को और जहाँ मैं जाना जाना चाहता था वो भी एक क्षणिक स्वतंत्रता थी। बाद में जोहान्सबर्ग में एक युवा व्यक्ति के रूप में मैंने महसूस किया, मुझे अपनी क्षमता को पाने की I yearn for the basic honourable freedoms of achieving my potential of earning my keep of marrying and having a family, the freedom not to be uh, obstructed in a lawful life. इससे तात्पर्य है दोस्तों कि जोहान्सबर्ग में एक युवा व्यक्ति के रूप में मुझे अपनी क्षमता को पाने की, अपने भरण पोषण के लिए कमाने की, शादी करने की और परिवार बसाने की मूलभूत सामान्य स्वतंत्रताओं की तीव्र इच्छा हुई। ऐसी स्वतंत्रता जिससे एक विधि सम्मत जीवन में किसी प्रकार का व्यवधान पैदा न हो, आराम से लॉफुल यानी कानून संगत जीवन जिया जा सके शांति से। But then I slowly that the not only was I not a free but my brothers and sister were not free. लेकिन यहाँ मैंने धीरे धीरे देखा कि न केवल मैं ही अपितु मेरे भाई बहन भी स्वतंत्र नहीं हैं, were not free. I saw that it was a not just my freedom that was a curtailed but the freedom of everyone who looked like I did. कहने का तात्पर्य है कि मैंने देखा कि केवल ये मेरी स्वतंत्रता ही नहीं थी जो कम कर दी गई थी, बल्कि उस प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्रता को कम कर दिया गया था जो मेरे जैसा दिखता था, अर्थात जो मेरी तरह अश्वेत था। That is when I join the African National Congress. उसके बाद इस आज़ादी की लड़ाई को जैसे भारत में भारत में भी राष्ट्रीय कांग्रेस से ही आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई और यहाँ से भी इससे नेल्सन मंडेला साहब ने नेशनल कांग्रेस में शामिल हो गए। And that is when the hunger for my own freedom became the greater hunger for the freedom. और इसके बाद मैंने अपनी स्वतंत्रता की तीव्र इच्छा से मेरे अपने लोगों की स्वतंत्रता की तीव्र इच्छा बड़ी हो गई। खुद की स्वतंत्रता से समु, बड़ी समुदाय, फ्रीडम ऑफ my people, मेरे अपने समुदाय के लोगों की इच्छा हो गई। It was this desire for the freedom of my people peoples to live their lives with a dignity and self respect that the animated my life, that the transformed a frightened young man into a bold one, that drove a law-abiding attorney to become a criminal, that the turned a family-loving husband into a man without a home, that I forced a life-loving man to live like a monk. दोस्तों, यहाँ बताया जा रहा है कि मैं अपनी पर्सनल स्वतंत्रता से ज़्यादा समुदाय की स्वतंत्रता को वरीयता प्रायोरिटी देने लग गया। नेल्सन मंडेला ने अपनी समुदाय की स्वतंत्रता को ही सच्ची स्वतंत्रता जा, जानी। ये मेरे अपने लोगों के लिए गरिमा के साथ तथा आत्मसम्मान के साथ जीवन जीने के लिए स्वतंत्रता स्वतंत्रता के लिए एक इच्छा थी, जिसने मेरे जीवन में इतना जोश भर दिया कि जो मैं एक डरपोक युवक था वो साहसी युवक में बदल गया, जिसने कानून पालन पालन करने वाले न्यायवादी की जगह एक अपराधी बन गया। यानी कि अब मैं आज़ादी के बिगुल में कूद चुका था। That I that forced a life loving man.
गृहस्थी का जीवन पसंद करने वाला व्यक्ति अब देखो कैसे बदल गया, to live like a monk, एक संन्यासी में बदल गया। गृहस्थी का जीवन जीने वाला व्यक्ति एक संन्यासी के रूप में बदल गया। I am no more virtuous or a self sacrificing than the next man. कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि <clears throat> जिसने एक परिवार से प्यार करने वाले पति को एक बिना घर का व्यक्ति बना दिया, जिसने जीवन से प्यार करने वाले व्यक्ति को एक संन्यासी की तरह जीवन जीवन जीने को बाध्य कर दिया। मैं एक आम आदमी से ज़्यादा गुणी और आत्म बलिदानी नहीं हूँ, मंडेला साहब कह रहे हैं, लेकिन मैंने पाया कि मैं अपनी, दोस्तों देखो, मंडेला साहब कह रहे हैं कि मैं एक आम आदमी से ज़्यादा आत्म बलिदानी नहीं था, लेकिन उनकी सोच देखो कितनी अच्छी है दोस्तों कि than the next man, but I found that I could not even enjoy the poor and limited freedoms I was, uh, although when I knew my peoples were not a free, freedom is an individual. The chains on any one of my peoples were the chains on all of them. The chains on all of my people were the chains on me. इसका तात्पर्य है <clears throat> कि मैंने पाया कि अपनी उसी थोड़ी सी सीमित स्वतंत्रता का आनंद भी मैं नहीं ले पाया जो मुझे मिली हुई थी। अब मुझे पता चला कि मेरे लोग स्वतंत्र नहीं थे, तो मुझे स्वतंत्रता का कहाँ से राइट है। स्वतंत्रता अखंडनीय है <clears throat> जिसे अलग नहीं किया जा सकता है, विच्छेदता का गुण होता है इसमें। मेरे किसी एक व्यक्ति पर जंजीर का तात्पर्य है कि उन सभी पर जंजीरें थी, जो मेरे सभी लोगों पर जंजीरों से तात्पर्य मेरे ऊपर स्वयं के ऊपर भी जंजीर से तात्पर्य, चैन से नहीं जंजीरें। Freedom of individual, the chains on any one of peoples were the chains on all of them, the chains on all of my people were then chains on me. कि मेरे समुदाय के सभी लोगों पर जो जंजीरें थी वो मेरे ऊपर भी थी। I knew that the oppressor must be liberated just as surely as the oppressed. A man who takes away another man freedom is a prisoner of a heart, heart hatred. He is uh, locked behind the bars of a prejudice and a narrow mindedness. I am not a truly free if I am a taking away someone else freedom, just as surely am I am not free when my freedom is taken from me. The oppressed and the oppressor alike are a robbed of their humanity. इसमें बताया जा रहा है दोस्तों कि एक व्यक्ति जो दूसरे व्यक्ति की स्वतंत्रता को छीनता है, वह घृणा का कैदी होता है, घृणित होता है, वो संकुचित विचारों का होता है, वो पूर्वग्रह तथा संकीर्ण मानसिकताओं की सलाहों के पीछे कैद है। ऐसा जब ही हो पाता है जब नैरो माइंड वाले व्यक्ति दूसरों के प्रति घृणा भाव रखते हैं कि ये इस जाति का है, ये इस चमड़ी का है। यदि मैं किसी अंदर का ब्लड रिलेस, ब्लड तो ब्लड का जो अपना कलर है वो तो सबका दोस्तों रेड है, तो ये अपने में भाव नहीं होना चाहिए। इस दुनिया की सबसे बड़ी जाति मानवता होती है दोस्तों। यदि मैं किसी और की स्वतंत्रता छीनता हूँ तो सच्चे अर्थों में मैं स्वतंत्र नहीं हूँ। मंडेला साहब का स्वतंत्रता से, फ्रीडम से संबंधित व्यूज़ है, विचार है दोस्तों। ठीक उसी प्रकार से उन्होंने बताया कि सच्चे अर्थों में स्वतंत्र नहीं हूँ जब मेरी स्वतंत्रता को मुझसे छीन लिया जाता है। तो इसमें देखो एक वर्ड है ऑप्रेस्ड और ऑप्रेसर, स्वतंत्रता छीनने वाला, उत्पीड़ित और उत्पीड़क दोनों ही समान रूप से अपनी मानवता से वंचित हो जाते हैं, क्योंकि छीनने वाले ने दूसरे की स्वतंत्रता को छीना है तो आंतरिक रूप से घृणित है, नैरो माइंड से है। इस तरीके से दोस्तों ये एक बड़ा चैप्टर था, थोड़ा टिपिकल भी था, हार्ड मीनिंग भी थी, लेकिन अपन ने तीन ऑडियो लेक्चर में इसको कंप्लीट किया है। Please listen this audio again and again and try to it with word meaning. Okay, go ahead, best of luck all of you, thank you.